नमस्कार, विद्ञार दिमीतेन। प्राचीन भारत सहीतिया तरीके वेदिक सहीतियानों परिचाई आपो तो चार आपड़ा वेद छे एक छे रुगवेद, यजुर्वेद, सामवेद अने अथर्वनी रुगवेद नी आपने चर्चागारी तो के भारतिया सहीतियानों प्राचीन ताम अने दस भाग मा वेचाईलो एवो अजबुद गरंद छे जेनी अंदर एक अजार अठ्याविस जितली रुचाओ छे जेनी सुक्तो तरेके उडखवा मा आवे छे तेमा ती मोटा भाग नी वो जेछे ए देवों लगती हो छे अनी स्तुती यगना प्रसंगे करवा मा आवती है तेमा खास करेने उसा ने संत्था ने करती स्तुती हो छे एक एक टनी केवी छे मनमोहक छे एना पचीनी वाद करी यजुर्वेद यजुर्वेद न सब्द जे छे ए यजु सब्द दातुनी साते निस्पन छे अले कि यजुनो अर्थ थाई छे यगन अथवत पूजा एवो थाई छे जे मंत्र थी यगन करवामा आवे छे तेने यज यजुर्वेद तरेकी ओडखवामा आवे छे आमा अक्सरोनी संख्या निस्चित वती न थी जे यजुर्वेद छे अने किटलाक गद्दिस वरुपना छे तो किटलाक पद्दिस वरुपना होई छे पतंजली यजुर्वेद नी सो जेटली साखावोनो स्विकार करेलो छे यजूर्वेत ना मुख्यते देवता चे, ए वायुदेव चे, यजूर्वेत ना बे भागो पाडवामा आवेला चे, एक तो सुखल औने एक छी क्रुष्ण સુકલ પક્ષની વાત કરીએ તો તેમાં ખાલી મંત્રોનુ ઉચારણ હોએ છે चारे कृष्णा पक्सनी वात करिये तेमा मंत्रों नी साथे साथे ब्राम्मन भागमा पन वैचाहिलो चे, लेके बन्ने भागमाईनो समाविस करवामा आवेलो चे, अने कृष्णा यजुर्वेद मां मंत्रों विनी युग, विवरन अने व्याख्यान पण एनियंदर आवे चे, अने सामवेद ने संगीत नी गंगोत्री तरीके ओडखवामा आवे चे, एउग केवाई छे, कि संगीत नी अंदर साथ स्वर्ण और अने अग्छे आने बेरवी छे, एना पछी नी वादकर येतो को अथरव वेद, अथरव वेद मा अनेक प्रकारना कर्म कांडों अने संसकारों वरणान करवा मा आवेलों छे, आपड़ा मनुष्य जीवन मा खोल सोल संसकारों आवेला छे, टोटल सोल, आने जे आपणेम केव आई तो एक ग्रंथो नी अंदर वेदिक मंत्रों ना अर्थो आपेला छे अने तेमा विविदी यगनो अने तेने लगती विदियो माटेनु मार्ग्रशन विस्तार्थी आपवामा आवेलू छे एना पाची जोई आर्णियक ग्रंथो एटलेसु तो के जंगलो के आर्णियक ग्रंथो नी अंदर आर्यो ए जंगल मा वस्वाट करेने सतत चिंतन करेने रचेलो तत्वक ज्यांती सभर एवुसु छे एक प्रकानू साहित्या छे जेमा एम केवाएके वेधवियासी नो आश्र मतो ए जंगल मा आतो अने ए तिया जै आने सत्तन सत्त जंगल मा राईने तौप ने बदु करता हाता आथा एना पाची छे उपनिशदो उपनिशदो नी वाद कर एतो भारती य दार्षनिक शाहित्य एकने गणवामा आवे छ तेमा ब्रह्मान नो आरंब कई रिते थायो जीवन सुछे मृत्यू सुछे बोतिक औने अध्यात्मिक जगत एटले सुछे तेमाच अनिक दार्षनिक प्रस्तों नू विवेचन करवामा आवेलो छे लेके संपून रिते एनिदर में दनोच उल्लेक करवामा आवेलो छे ब्र अनि आगल भगवान प्रिश्णा है जे अर्जुन ने खाली 45 मिनिट माज जे ग्ण्यान आपेलोतु गीतानू ए सम्वास्वरू पयातू के भगवान अता एएना जवाब आपता गया अनि जे अर्जुन अता एना मनमा जे प्रश्णा हतू एनू एक प्रस्ता गया ने वेदांग नी अंदर आ साहित्या नी अंदर कर्मकांडो छे जोतिस छे व्याकरन छे अने खगल सासर्णों समाविस करवामा आवेलो छे तो एक प्रस्ता आपनो पूरो थाई या मिजा प्रस्ता नी वाद करिये तो कि महाकावय तरीके रामायन अने महाभारत नो परी चै आपो तो एनी अंदर आपने जोई तो रामायन अने महाभारत भारत ना बे मुख्य महाकावय तरीके उलखाई चे आबने महाकावयों नी रचना सेकडो वर्सो ठाई गया आता और बिजी सदी मा आ महाकावयों वर्त्मन स्वरुप छे आपने प्राप्त थायलू जुवा म जीवन प्रसंगोनी वाद करेले चे के जन्माथी लए औने राम भगवान जे सर्यू नदीमा ओते जे जल समाधी लए लिदी तेयां से दुन अक्को एनू चरित्र बतावेलू छे माभारत नी वाद करिये तो माभारत ना माभारत जे चे मा लगबग एक लाक स्लोको करता पन वधार स्लोकोनू वरणन करेलू छे जे विश्वन सवथी मोटो काविय ग्रंध गणवाम आवे चे अने पांडवो अने कवरो वच्चे नो मुख्य विशाई छे आ अने तेम छता अनेक नानी मोटी वारता अने तेनी साथे जोडी देवामा आवेली चे महाबारत जे एस एमा स्रीमत भगवत गीता नू गहन अने दार्शनिक सित्तान तोनू विवेचन करवामा आवेलू छे ए उप्रां तोके मुख्ष प्राप्ति ना त्रोण मार्गो नू एनी अन्दर वात करवामा आवेली चे जे माचे ग्ण्यान, कर्म आने भक्ती मार्गो आम संस्कारों नू जे सिंचन छे, एपन एक प्रेरक कारी तरीके आबने महा कावी हो, एपो तानी आगवी एक छाप उभी करेली, छे.